Welcome to our YouTube channel SHIKSHARTH। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि एशियन गेम्स ख़त्म हो चुके हैं, तो उनसे जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं और जो भी क्वेश्चन आने वाले एग्जाम्स में आ सकते हैं, उन सबको हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो देखते हैं, हम कुछ फैक्ट्स देखते हैं पहले एशियन गेम्स के बारे में। तो ये कौन से नंबर का एशियन गेम है? ये अठारहवें नंबर के एशियन गेम्स हैं, जिनका नाम जकार्ता और पालेमबांग 2018 भी दिया हुआ है। जो ये अठारहवें नंबर के एशियन गेम्स है और जो पहला जो एशियन गेम्स थे वो दिल्ली में हुए थे 1951 में। Games were held from eighteen August to second of September 2018। ये डेट याद रख लीजिए। This was the first instance when Asian Games were being co-hosted in two cities. ये ऐसा पहली बार हुआ था कि एशियन गेम्स दो सिटीज़ में एक साथ हो रहे हैं। इससे पहले ये एक ही सिटी में होते थे किसी भी कंट्री के, लेकिन पहली बार है कि ये दो सिटीज़ में एक साथ हो रहे हैं और सिटीज़ का नाम है जकार्ता और पालेमबांग। तो पहले कुछ फैक्ट्स देखते हैं इनके। जकार्ता जो है वो इंडोनेशिया की कैपिटल है, हम सब जानते हैं, और पालेमबांग जो है वो साउथ सुमात्रा प्रोविंस की कैपिटल है। ये दोनों फैक्ट्स याद रख लीजिए। इसके बाद देखते हैं हम कि एशियन गेम्स को एशियाड नाम, एशियाड भी कहा जाता है। सेम बात है, एशियन गेम्स की बात हो चाहे एशियाड की। ये हर चार साल में होते हैं एशिया के अंदर, ये भी फिक्स है। पिछली बार 2014 में हुए थे, इस बार 2018 और अगली बार जो होंगे 2022। 2014 के जो गेम्स हैं वो कहाँ हुए थे? इंचियोन करके साउथ कोरिया में जगह है, वहाँ पे 2014 के गेम्स हुए थे। 18 का हमने देख ही लिया, इंडोनेशिया में हुए हैं। और 2022 के जो गेम्स हैं वो हांगझाऊ चाइना, वो यहाँ पे होंगे। यहाँ भी देख सकते हैं हम एक एक सिटी में हो रहे हैं, जबकि इस बार ये दो सिटी में हुए हैं। जकार्ता में पहले भी एशियन गेम्स हो चुके हैं, लेकिन पालेमबांग में पहली बार हुए हैं और दोनों में बिल्कुल पहली बार। तो the games were recognised by International Olympic Committee, इनसे रिकॉग्नाइज हैं ये गेम। और ये second largest multi sport event है after Olympic games. Olympic game हम जानते हैं सबसे ज़्यादा फेमस रहते हैं, तो वो सबसे top most multi sport event है। उसके बाद सेकंड नंबर पे एशियन का, एशियन गेम्स का नंबर आता है। ये देख लिया मैंने, हमने पहले बता दिया है कि the first Asian Games were held in New Delhi in 1951। अगला देखते हैं हम, इसका जो मोटो है वो क्या था? एनर्जी ऑफ एशिया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका मोटो याद रखने के लिए। और इस ये जो एल्बम लॉन्च किया था इसमें तेरह सॉन्ग थे जो कि क्रॉस जेनर म्यूजिकल आर्टिस्ट, बहुत सारे म्यूजिकल आर्टिस्ट ने मिलके गाया था। अब स्पोर्ट्स की बात करें तो इसमें ई स्पोर्ट्स और कैनेओ पोलो करके जो दो गेम है वो पहली बार कॉन्टेस्ट हुआ इनका, और ये डेमोन्स्ट्रेशन स्पोर्ट्स में ही रखे गए ओनली, यानी कि इन्हें खेला तो गया लेकिन इसमें जो भी प्लेयर्स थे जिन्होंने भी गेम जीता उनमें किसी को भी मेडल वगैरह नहीं मिले हैं, सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन के तौर पे ये इस बार प्रयोग किया गया।
तो पहले इसका देखते हैं कि हनोई वियतनाम, यानी यहाँ पे जो ओरिजिनल गेम यहाँ पे होस्ट होने वाले थे, लेकिन वियतनाम ने कहा कि उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो इस लायक नहीं है कि वो एशियन गेम्स को होस्ट करा सके, तो यहाँ से कैंसिल हो गया और ये इंडोनेशिया में चले गया। अब ये ऑफिशियली ओपन किसने किया था? जोको विडोडो, जो कि प्रेसिडेंट है इंडोनेशिया के, उन्होंने इसे ओपन किया। In India the torch relay began at the Major Dhyanchand National Stadium. अब क्या होता है कि कोई भी जो इस तरह के गेम्स होते हैं, जैसे ओलंपिक है, एशियन गेम्स हैं, इनमें क्या किया जाता है कि एक मशाल जो टॉर्च होती है वो जलाई जाती है और जो भी कंट्री पार्टिसिपेट कर रहे हों सब में ले जाई जाती है। तो यहाँ पे जो हमारे इंडिया में जो मशाल लाई गई वो लाई गई Major Dhyanchand National Stadium New Delhi में, जहाँ पे पहले एशियन गेम्स भी यहीं हुए थे। कब हुए थे? 1951। और ये यहाँ पे मशाल लाई गई 15 जुलाई 2018। इसके बाद देखते हैं कि इस बार 10 नए गेम इंक्लूड किए गए हैं एशियन गेम्स में, उनके नाम देख लेते हैं, ज़रूरी है ये, इनकी लिस्ट दे के पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा गेम इंक्लूड किया हुआ है, या फिर इनके हिसाब के नाम दे के पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा गेम इंक्लूडेड नहीं है। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन नहीं है, पहला जो गेम है वो है pencak silat, jujutsu, sambo, paragliding, rock climbing, roller sports, jet skiing, contract bridge, kurash, basketball, three cross three. Three cross three मतलब दो जो टीमें होती हैं उन दोनों में सिर्फ तीन तीन प्लेयर होते हैं, जबकि जनरली बास्केटबॉल में पांच पांच प्लेयर दोनों टीम्स में होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं सिंडारा वाश वसाही वसीहा, प्रोनाउंसिएशन आप देख लीजिए, a rare species of bird. ये जो रेयर स्पीशीज थी बर्ड की इंडोनेशिया में, पहले इसे एम्बलम यानी एम्बलम होता है प्रतीक के तौर पे इस्तेमाल करने वाले थे एशियन गेम्स में, लेकिन बाद में ये आइडिया ड्रॉप कर दिया गया और उसके बाद तीन नए मस्कट्स सेलेक्ट किए। मस्कट्स मतलब होता है शुभंकर। हर गेम के लिए शुभंकर चूज़ किए जाते हैं, जो कि जनरली जिस भी कंट्री, जो भी कंट्री होस्ट कर रही है उसके उसके हेरिटेज, उसके कल्चर या उसकी कोई स्पीशीज़ इसको टारगेट करती है और इसको लोगों के सामने दिखाया जाता है। The three mascots were selected who represent Indonesian heritage and are from different region of Indonesia. ये इंडोनेशिया के तीन अलग-अलग डिफरेंट रीजन से चूज़ किए गए। इस देखते हैं पहला जो है उसका नाम है भिन भिन। ये एक टाइप का बर्ड है जिसके कहा जाता है बर्ड ऑफ पैराडाइज, यानी स्वर्ग, स्वर्ग का पक्षी। नाम है इसका भिन भिन। Usually found in eastern regions of Indonesia. Indonesia के जो पूर्वी क्षेत्र हैं उनमें पाया जाता है जनरली। और इसका सिंबल जो है ये स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स को रिप्रेजेंट करता है। अगला मस्कट देखते हैं। सेकंड मस्टक है, उसका नाम है ओटुंग। ये बेवियन डियर है, ये एक हिरण होता है जो कि बेवियन रीजन में पाया जाता है इंडोनेशिया के, इसलिए इसका नाम जो है वो बेवियन डियर है। इसके जो सिम्बलाइज्ड है वो स्पीड यानी कि गति और नेवर गिव अप स्पिरिट यानी कभी हार नहीं मानने वाली स्पिरिट को ये सिम्बलाइज करता है। थर्ड देखते हैं हम, इसका नाम है काका। ये जवा जेवन रिनोसोर्स है। इसका जो ओरिजिनल नेम है वो ईका है और it wears a flower motif from Palembang's songket scarf. कौन सा songket scarf? It is an endangered species. तो ये ध्यान देने वाली बात है यहाँ पे, ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है, इसलिए इसके बचाने के लिए और लोगों को थोड़ा अवेयर करने के लिए इसको मस्कट के रूप में इंडोनेशिया ने चुना एशियन गेम्स के लिए, और ये रिप्रेजेंट करता है पावर को। तो वो टैक्टिक्स को रिप्रेजेंट करता था भिन्न भिन्न, आउटुंग करता है स्पीड को, और यहाँ पे जो काका करता है वो पावर को करता है। तो हम देखते हैं कि इस बार कितने नेशंस ने पार्ट लिया। 45 नेशंस जो हैं एशिया के, उन्होंने पार्ट लिया। टोटल 465 इवेंट्स हुए इन 40 स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स और इवेंट्स में क्या फ़र्क है? स्पोर्ट्स जैसे एथलेटिक्स है तो वो एक स्पोर्ट हो गया, लेकिन इवेंट्स उसमें डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट हो गए, जैसे उसमें रनिंग हो गया, उसमें जेवलिन थ्रो हो गया, उसमें triple jump, long jump, high jump, ये सारे आ जाते हैं। तो ये 465 इवेंट्स है। बैडमिंटन है एक स्पोर्ट है, लेकिन उसके इवेंट्स क्या होंगे? विमेंस, मेंस, सिंगल, डबल्स, इस तरह से। तो ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी जो हुई वो स्टेडियम का नाम देखते हैं, गेलोरो बुंग कार्नो मेन स्टेडियम। इसके अगर आगे के वर्ड्स याद रख ले, जी बी के मेन स्टेडियम, तो इस तरह से हमें ये याद रह सकता है, जो कि जकार्ता में है। तो ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों ही सेरेमनी यहीं पे हुई। अब ये नाम है लूसिया फ्रांसिस्का सुसी सुसांटी। ये एक रिटायर्ड इंडोनेशियन बैडमिंटन प्लेयर है, जिन्होंने एशियन गेम्स में इनकी तरफ से मशाल उठाई, और हमारी तरफ से किया था नीरज चोपड़ा ने, फ्लैग बियरर थे वो। तो देखते हैं the sport of bridge has been introduce for the first time in Asian Games. Bridge होता है कार्ड्स का गेम होता है, तो ये पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया है एशियन गेम्स में। खो खो को भी रिकॉग्नाइजेशन मिला है इस बार ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया से, तो ये धीरे धीरे इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अभी इसको सिर्फ रिकॉग्निशन मिला है, इंडिया में काफ़ी फेमस है, लेकिन बाहर भी इसको लोगों ने पहचाना है। और अब ये इनके जो इंटरनल गेम्स हैं जो नेशनल लेवल पे होते हैं उसमें धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करके और बाद में शायद ये अगले एशियन गेम्स में या बाद में हमें एशियन गेम्स में भी इंक्लूड होता हुआ दिख सकता है खो खो। तो जापानीज स्विमर रिकोको इकी, इनको अनाउंस किया गया है most valuable player MVP of the 2018 Asian Games. तो इनका नाम ध्यान रख लें, रिकाको इकी, जो कि एक जापानीज स्विमर हैं।
अगला देखते हैं हम एशियन गेम्स की जो फाइनल मेडल टेबल रही है, हमेशा की तरह चाइना ने फर्स्ट रैंक हासिल की है, पिछले 10 बार से ऐसा कर रहा है ये। 132 गोल्ड जीते हैं, 92 सिल्वर, 65 ब्रॉन्ज और 289 टोटल इनका रहा है। ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक जनरल की जो चाइना है वो लगभग 300 समथिंग टोटल मेडल जीता है और ये पहले नंबर पे। सेकंड पे है जापान, थर्ड पे है साउथ कोरिया, फोर्थ पे खुद इंडोनेशिया। ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इंडोनेशिया में गेम्स हुए हैं तो रैंकिंग पूछ ली जाए किसी गेम में। और फिफ्थ जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है इंडिया, जो कि आठवें नंबर पे रहा है। इन्होंने हमने 15 मेडल गोल्ड, 24 सिल्वर, 30 ब्रॉन्ज और टोटल जो हमने जीते 69 मेडल्स हमने जीते हैं। अभी तक का सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस है हमारा। अब इंडिया के पर्सपेक्टिव में पूरी बात करते हैं तो इंडिया के 572 प्लेयर्स ने 36 डिफरेंट स्पोर्ट्स में इस बार पार्टिसिपेट किया है। फ्लैग बियरर जो थे हमारे ओपनिंग सेरेमनी में वो नीरज चोपड़ा थे, जो कि जेवलिन थ्रो में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इस बार भी। और क्लोजिंग सेरेमनी में जो थी वो थी रानी रामपाल। ये ध्यान देने वाली बात है क्योंकि दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि ओपनिंग सेरेमनी में कौन थे, नीरज चोपड़ा, और क्लोजिंग में रानी रामपाल। ये कंफ्यूज कर सकता है आपको पूछ के। अगला देखते हैं कि इंडियाज़ के मेडल, तो गोल्ड की बात करते हैं हम सबसे पहले क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, गोल्ड में से क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो हमने गोल्ड कितने जीते हैं इस बार, 15। तो सबसे पहला जो गोल्ड हमें जिताया वो जिताया बजरंग पूनिया जी ने। इन्होंने पहला गोल्ड मेडल जीता है, ये हरियाणा से हैं। तो जनरली जो क्वेश्चन होते हैं वो पूछा जा सकता है कि इस गेम में गोल्ड किसने जीता अगर इंडियन है, उनका नेटिव प्लेस पूछा जा सकता है और किस में। ये रेसलर है, इन्होंने 65 के जी मेंस फ्री स्टाइल में, ये याद रखने की ज़रूरत नहीं 65 के जी, लेकिन ये रेसलिंग से रिलेटेड है। और इन्होंने ताकातानी दाइची जो जापान के प्लेयर है उनको हरा के गोल्ड जीता बजरंग पूनिया ने। जो सेकंड गोल्ड गोल्ड मेडल आया हमें वो आया विनेश फोगट ने, ये भी रेसलिंग में आया है, वुमेन्स रेसलिंग में आया है 50 के जी की। ये हरियाणा से बिलोंग करती हैं ये भी। विनेश फोगाट, फोगाट सिस्टर्स के बारे में तो आपने सुना ही होगा, ये उनकी कजिन सिस्टर है। तो she is the first Indian women wrestler to win gold medal at Asian Games. ये पहली ऐसी इंडियन वुमेन रेसलर हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है एशियन गेम्स में, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। थर्ड जो गोल्ड मेडल है वो देखते हैं वो है सौरभ चौधरी, जिन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है। तो ये किस गेम से रिलेटेड हुए, शूटिंग, और इनका जो नेटिव प्लेस है कहाँ से बिलोंग करते हैं, यूपी से। फोर्थ देखते हैं हम राही सरनोबत, जो गोल्ड मेडल जीती हैं 25 मीटर पिस्टल इवेंट में, शूटिंग से रिलेटेड है और ये महाराष्ट्र की हैं। और ये इनका ध्यान देने वाला है कि first Indian woman shooter to win gold at Asian Games. Vinesh Phogat थी फर्स्ट इंडियन वुमन रेसलर, ये यहाँ पे हैं शूटर जिन्होंने गोल्ड जीता है एशियन गेम्स में। पांचवा देखते हैं तजिंदर पाल सिंह, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है मैन शॉट पुट थ्रो में। ये एथलेटिक्स से रिलेटेड है और ये पंजाब से बिलोंग करते हैं। सिक्स हमने नीरज चोपड़ा जो हमारे फ्लैग बियरर भी थे, उन्होंने इस बार गोल्ड मेडल जीता है जेवलिन थ्रो में, हरियाणा से बिलोंग करते हैं और ये पहले इंडियन जेवलिन थ्रोअर हैं जिन्होंने एशियन गेम्स में हमारे गोल्ड जीता है। सातवें आते हैं अरपिंदर सिंह, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है मेंस ट्रिपल जंप में, तो ये एथलेटिक्स से रिलेटेड है, पंजाब से बिलोंग करते हैं और he is the India's first men's triple jump gold medal in in 48 years after 1970। इससे पहले हमने 1970 में ट्रिपल जंप में गोल्ड मेडल जीता था, तो ये सेकंड है हमें जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है ट्रिपल जंप में, 48 साल बाद ये पहले हैं ऐसे कह सकते हैं। आठवें हैं मंजीत सिंह, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है 800 मीटर्स इवेंट में, ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं। नाइन्थ है स्वप्ना बर्मन, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता वुमेन्स हेप्टाथलॉन में, ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करती हैं और this is the first gold medal for India in women's heptathlon. Heptathlon क्या होता है, इसमें सेवन इवेंट एक साथ होते हैं। स्वप्ना बर्मन का थोड़ा नाम इसलिए भी आया था क्योंकि इनके जो फीट्स हैं उनमें छः फिंगर्स हैं, तो इनको अपने नाप के सही जूते नहीं मिल पा रहे थे। अगला देखते हैं हम जिनसन जॉनसन, थोड़ा वेस्टर्न नेम है लेकिन इंडियन नहीं है। Won gold in men's 1500 metre event, he is from Kerala, ये इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने सिल्वर जीत भी जीता है 800 मीटर इवेंट में, यानी इन्होंने 1500 मीटर इवेंट में तो गोल्ड जीता है और 800 मीटर इवेंट में इन्होंने जीता है silver. Women's 400 into four relay team जो है हमारी, इन्होंने भी हमारे लिए गोल्ड जीता है। तो इनमें कौन चार जो हैं वो इंक्लूडेड हैं? हिमा दास, एम आर पूवम्मा, सरिता बेन गायकवाड़, विस्मया वेलुवा कोरोथ। और ये हमारे लिए फिफ्थ कंसेक्यूटिव गोल्ड मेडल है रिले टीम में, वुमेन्स की रिले टीम में। अगला देखते हैं हम twelfth, India's man rowers team, यानी जो नाविक होते हैं उनकी टीम ने हमारे लिए गोल्ड जीता है। They won gold in men's quadruple sculls event. तो क्वाड मतलब होता है फोर, तो चार लोग हैं, नाम देखते हैं इनके, सवर्ण सिंह, दत्तू भोकानल, ओम प्रकाश, सुखमीत सिंह। थर्टीन है रोहन बोपन्ना एंड दिविज शरण। रोहन बोपन्ना तो बहुत फेमस है, सब जानते हैं, ये लॉन टेनिस से रिलेटेड है और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इन दोनों ने मिलके मेंस डबल्स में।
फोर्टीन है प्रणब बर्धन एंड शिवनाथ सरकार, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है women's men's pair bridge event में। काफ़ी एजेड पर्सन है दोनों इन्होंने, और ये दोनों ही बिलोंग करते हैं वेस्ट बंगाल से, हावड़ा। और फिफ्टीन जो गोल्ड मेडल है लास्ट हमारा, वो देखते हैं किसने जीता है, अमित फंगल ने जीता है मेंस 49 केजी बॉक्सिंग में। तो अब हम गोल्ड मेडल सारे देख चुके हैं, एक बार हम सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल्स पे नज़र डाल लेते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे सिल्वर और ब्रॉन्ज जनरली पूछा नहीं जाता है, लेकिन जनरली क्या होता है कि किसी का नाम दे के ये पूछ लिया जाता है कि किस गेम से बिलोंग करते हैं। तो ये जितने भी लोग हैं इस टाइम यहाँ दिख रहे हैं, ये सारे शूटिंग से हैं। एक बार देख लें इन लोगों के नाम। शर्दुल विहान, दीपक कुमार, लक्ष्य सिरौन, संजीव राजपूत, अभिषेक वर्मा, रवि कुमार एंड अपूर्वी चंदेला, ये काफ़ी फेमस प्लेयर हैं हमारी, और हीना साधु। तो ये हमारे एक दो तीन चार पाँच चार, चार हमारे सिल्वर मेडल और तीन ब्रॉन्ज मेडल आए हैं यहाँ पे शूटिंग में। अगला देखते हैं हम, ये सारे एथलेटिक्स हैं, एथलीट हैं ये सारे लोग। सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज की ये लिस्ट दी हुई है, यहाँ देख लें। हिमा दास, मोहम्मद अनास हाइया, सुधा सिंह, दूती चंद, धरुण अय्या स्वामी, नीना वाराकिल, मोहम्मद अनास, M R Poovamma, Hima Das and Arokia Rajiv, Mohammad Kunhu, Dharun Ayyaswamy, Mohammad Anas and Rajiv Arokia, Chitra Unnikrishnan और सीमा पूनिया, ये भी काफ़ी फेमस प्लेयर है हमारी, डिस्कस थ्रो से बिलोंग करती हैं, ये डिस्कस थ्रो गेम से हैं। सारे एथलीट हैं, लेकिन ये थोड़ा बहुत हमें ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे ये डिस्कस थ्रो से रिलेटेड है, ये लॉन्ग जंप, ये स्टीपल चेज। अगला देखते हैं हम इक्विस्ट्रेरियन इवेंट्स, इसमें मेडल देखते हैं हमें, हमें दो सिल्वर मिले हैं इसमें, फवाद मिर्ज़ा ने दिलाया है एक सिंगल इवेंट में, और उसके अलावा टीम में भी इनका नाम है फवाद मिर्ज़ा, राकेश कुमार, आशीष मलिक एंड जितेंद्र सिंह, इन्होंने भी यही किया है। इंडियन कबड्डी टीम ब्रॉन्ज जीती है after they lost to Iran in semifinal. ये हमारे लिए काफ़ी डेस्परेट रहा, क्योंकि कबड्डी टीम लगातार सात बार से, जब से कबड्डी इंट्रोड्यूस हुआ है तब से ये गोल्ड मेडल ही जीत रही थी, लेकिन इस बार हमें ब्रॉन्ज से संतोष करना पड़ा है। और इंडियन वुमेन्स कबड्डी टीम ने सिल्वर जीता है, और ये भी किससे आ रही है, ईरान की वुमेन्स टीम से। वुशु जो ये गेम होता है काफ़ी हद तक बॉक्सिंग से रिलेटेड होता है, थोड़ा मॉडिफाइड होता है बॉक्सिंग से। यहाँ हमने चार ब्रॉन्ज जीते हैं, ये नाम देख सकते हैं हम, संतोष कुमार, सूर्य भानु प्रताप सिंह, नरेंद्र ग्रेवाल, रो, रोशीबाना देवी नरोम।
तो इनकी अलग अलग ये वेट कैटेगरी है, इनमें इन्होंने ब्रॉन्ज जीते हैं। अगला देखते हैं रोइंग मेडल्स नाविक में दो ब्रॉन्ज आए हैं हमारे पास, रोहित कुमार, भगवान सिंह और दुष्यंत चौहान। ये लाइट वेट स्कल है, ये काफ़ी हल्की ना होती, ऋषिकेश में जनरली दिख काफ़ी दिखती है ये स्कल। और ये डबल स्कल जो दो लोग मिलके चलाते हैं, ये इसमें ब्रॉन्ज जीता है रोहित कुमार और भगवान सिंह ने। अब टेनिस मेडल की बात करें तो हमें दो ब्रॉन्ज आए हैं, प्रजनेश प्रभाकरण और Ankita Rana. Man single tennis में प्रजनेश प्रभाकरण ने ब्रॉन्ज जीता है और अंकिता राणा ने वुमेन्स टेनिस सिंगल्स में। इसके बाद स्क्वैश गेम की बात करते हैं, यहाँ पे हमें एक सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज दिख रहे हैं। तो ये सारे नाम आप देख लीजिए। और ये जो भी फेमस प्लेयर हैं, जैसे दीपिका पल्लिकल हैं, ये काफ़ी फेमस हैं। तो इन सब के हमें एटलीस्ट ये ध्यान होना चाहिए कि किस गेम से बिलोंग करते हैं। इसके बाद बैडमिंटन, इसमें हमें उम्मीद थी कि गोल्ड हमारे पास आएगा ही आएगा, अगर पीवी सिंधु नहीं तो साइना नेहवाल, लेकिन हमें एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज से संतोष करना पड़ा है। पीवी सिंधु ने विमेन सिंगल में सिल्वर जीता है और साइना नेहवाल ने विमेन सिंगल में ब्रॉन्ज जीता है। इसके बाद ब्रिज जो ताश से रिलेटेड गेम है वो ब्रॉन्ज हमने बात कर, गोल्ड की भी बात कर ली थी, गोल्ड भी हम जीते हैं इसमें। और वो ये सारे नाम देख लीजिए तो आपको एक आइडिया रहेगा कि ये किस गेम से रिलेटेड है। इसके बाद टेबल टेनिस में हमें दो ब्रॉन्ज आए हैं, ये उनके नाम हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनका, एक मेंस टीम में और एक मिक्स डबल्स में। इसके बाद आर्चरी में दो सिल्वर, अभिषेक वर्मा, रजत चौहान, अमीन सैनी, ये लोग मेंस कंपाउंड आर्चरी टीम में सिल्वर लाए हैं, जबकि मुस्कान किरार, मधुमिता कुमारी एंड ज्योति सुरेखा वेनम ये वुमेन्स कंपाउंड आर्चरी टीम में है। जनरली इतना ध्यान देने की इन पे ज़रूरत नहीं है कि गोल्ड मेडल ज़्यादा पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी हमें थोड़ा, अगर हमारे पास टाइम है तो हम इनको भी अच्छे से पढ़ लें तो हमारे लिए फ़ायदा होगा। अगला गेम है कुराश, जो इस बार ही ऐड किया हुआ था, इसमें सिल्वर और ब्रॉन्ज जीता है हमने, ये देख लीजिए कैटेगरी इसकी। इसके बाद सेलिंग, एक सिल्वर दो ब्रॉन्ज, ये सारे नेम हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ध्यान रखिए इनका। उसके बाद बॉक्सिंग, बॉक्सिंग में गोल्ड की बात हो गई थी, अमित फंगल ने जीता है, एक ब्रॉन्ज आया हमारे पास, विकास कुमार यादव ने जीता है। ये तीन मेडल जीत चुके हैं टोटल, इस गेम में नहीं तो और गेम्स में और एशियन गेम्स में मिला के। उसके बाद लास्ट ये हॉकी, इसमें सिल्वर लाए हैं वुमेन्स हॉकी टीम और ब्रॉन्ज लाए हैं मेंस हॉकी टीम। तो ये हमारा काम हो गया, हमने आपको सारी चीज़ें डिस्कस कर दी है, जो भी क्वेश्चन आए आ सकते हैं एग्जाम में एशियन गेम से रिलेटेड वो हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अब आपका काम बाकी है, आपको क्या करना है, अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ग्रो कर सकें, और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ताकि आप खुद भी सीखें और औरों को भी सीखें। So thank you so much, enjoy the studies.